जरूर सुनें, नम्बर अंगुखी के नाखोनों पर सरसु का तेल लगाने से आखों की कुजली, लाली और चलन ठीक हो जाती है नम्बर दो, तीज भुखार के दोरान अगर हींग का सेवन किया जाए तो इससे बेहत जल्दी आराम मिलता है नम्बर तीन, खड़ी होकर कभी पानी ना पियें, क्योंकि खड़ी होकर पानी पीने से घुखने कमजूर होते है नम्बर चार, अगर आप सुबह कोफी या चाय की बजाए एक सीब खाए तो इससे आप प्रदिक स्वस्त रहेंगे नम्बर पांच, तुलसी की सेवन करने से मलेरिया नहीं होता है नम्बर च्छे, सुबह का नास्ता दिन का सबसे महरतपूर बोजन है सुबह का नास्ता छोडने से आपका सरीर और दिमाग दोनों कमजूर होते हैं नम्बर साथ, मुव से सांस लेने पर आपके जीवन जीने की गुण घटती है इसलिए हमेशा नास्त से सांस लें नम्बर आट, अधिक जर्म कुई भी चीज पीने से कैंसर का खत्रा बढ़ जाता है नम्बर नौ, सो बार हसना किसी साइकिल पर पंदरा मिनट के वियायाम के करने के बराबर है नम्बर दस, रात की समय चावल भर पेट नहीं खाना चाहिए क्योंकि रात को इसे पचाना मुश्किल होता है नम्बर ग्यारे, यदि आपको सीर दर्द हो रहा है तो आप निवू की पत्तों का रस निकाल कर सूंगे, जल्दी आराम मिल जाएगा माइग्रेन की समस्या से भी चुटकारा मिलता है नम्बर बारह, सरसू की तील में नमक मिला कर मारिश करने से छाती में जमी वीक अफ बलगं की गाठे निकल जाती है नम्बर तेरह, बिद्यार्थियों को एक्जाम के पहले कीला खाना चाहिए इससे उनमें एनर्जी बनी रहती है और कीले में मौझूद हाई पोटेसियम उनके दिमाग को तीज बनाता है जिससे लिखने में बहुत मदद मिलती है नम्बर चौदर, सर्दियों में अंड़ा जरूर खाना चाहिए क्योंकि इसमें प्रोटीन होता है जो सरीर में होने वाली प्रोटीन की कमी को पूरा करने के साथ हड़िया मजबूत करेगा नम्बर पंदरह, इसी में सोने से मुटापा बढ़ता है जितना हो सके प्राकृतिक वातावरण और मौसम के हिसाब से खुद को ढालने की कोसिस करें आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद